हम पड़े लिखे हैं वो चौथी पास है वो अनपड़े है उनको सरकार चलानी नहीं आती हम पड़े लिखे हैं ये बड़ा जरूरी है वो चौथी पास है वो अनपड़े है उनको सरकार चलानी नहीं आती वो अनपड हैं चौती पास हैं अब जब जाओगे आपको इसके बाद आज से बिजली अंदोलन शुरू हो रहा है घर घर जाओगे आप गाओं गाओं में जाओगे आप गाओं गाओं के अंदर मीटिंग करेंगे अब अगले महीने दो महीने तीन महीने आनदोलन चलेगा बिजली का गाओं गाओं में मीटिंग करेंगे घर घर जाएंगे लोगों से बाचीत करेंगे उनको बताना पड़ेगा किस तरह से ये लोग बिजली कंपनियों के साथ मिले वें इसलिए आपके बिजली का बिल जीरो आ रहा है और अगर एक साल के अंदर भगवंत मान ने पंजाब के अंदर 24 गंटे बिजली कर दी तो बिजली 24 गंटे तो हो सकती है इसका मतलब कमी तो नहीं है बिजली की एक और चीज़ आपको बता दूँ पूरे देश की पूरे देश में 4 लाख मेगावाट बिजली के उत्पादन की क्षमता है अपनी और बिजली की डिमांड है 2 लाख मेगावाट की पूरे देश की बिजली की डिमांड 2 लाख मेगावाट की और बिजली बनाने कि ख्यमता अपनी चार लाख मेगवाट कि फिर बिजली की कमी तो ओनी नीची अपने देश के अंदर कहां जा रही है ये बिजली क्यों नी बना रहे हैं बिजली क्योंकि वो चौथी पास है उसको समझ ही नहीं है 24 गंटे नौटंकी करता है वह इसलिए पड़ा लिखा आदमी चाहिए तो जब आप जाओगे उनको बताना कि किस तरह से घरगर में जाके आपको सबको बताना है कि अब अपने को पड़ी लिखी सरकार हर्यान में भी चाहिए जैसे भगवन तमान साब ने का अगर पंजाब में फ्री बिजली मिल सकती है द मौडल दिखा दिया अब हम लोगों ने 24 घंटे बिजली भी मिल सकती है फ्री में भी बिजली मिल सकती है यह हमसे पूछा करते थे हमारे उपर चैलेंज करते थे जब दिल्ली का मैं चुनाव लड़ा पैसा कहां से आएगा पैसा कहां से आएगा अब पैसा भी आ गया दिल करजा पिंजाब पे चड़ा वहा था अब सारा करजा उतार रहे हैं अब दिरी दिरे इतना करजा इन्होंने चड़ा क्यों नियत साफ है इमांदार लोग है हम लोग देश विदेश की ताजा खबर पाने के लिए हमारे चैनल वी न्यूस को सब्सक्राइब करें वो बेल आइकान दबाना न भूलें